देखते हैं। क्वेश्चन कहता है इसको हमें परपेचुअल से नहीं करना, इसको हमें periodic inventory system से करके दिखाना है। सर किससे करके दिखाना है? पीरियोडिक। क्वेश्चन नंबर सिक्स है। अ कंपनी के पास कुछ परचेज ऑफ रॉ मटेरियल 21 में दे रखे हैं, तो ये आपको सारी डिटेल परचेज का है। While preparing the final account, जब हम फाइनल अकाउंट प्रिपेयर कर रहे थे दिसंबर में, द कंपनी हैड तेरह सौ KG of raw material in godown, मतलब जितना भी खरीदा उसमें से तेरह सौ किलो हमारे पास बच गए हैं। Calculate the value of raw material, cost of sales, दोनों तीनों मेथड से करना है। पहले चलो हम फीफो कर लेते हैं। कौन सा कर लेते हैं? फीफो। हमें तीन चीजों की आवश्यकता होगी इसमें। एक तो हम इशू वाली डिटेल लिखेंगे, सॉरी पहले हम लिखेंगे रिसिप्ट वाली, फिर हम लिखेंगे कौन सा, और फिर हम लिखेंगे सर बैलेंस। तो सवाल खुद ही कह रहा है बैलेंस कितने हैं, तेरह सौ। ठीक है, अब हम इशू को देख लेते हैं। बार बार हमने खरीदा गया है जैन दो को, दो एक को, क्वांटिटी, रेट, टोटल। चलिए सर दो एक को कितने खरीदे हमने? आठ सौ, कितने में? बासठ। इसके बाद अट्ठाईस दो, वॉइस तो आ रही है। इसके बाद अट्ठाईस दो नहीं सॉरी छब्बीस दो, कितने का खरीदा छब्बीस दो को? बारह सौ, कितने रुपए? फिफ्टी सेवन। इसके बाद तेरह चार, बताते जाइए आप, पच्चीस सौ फिफ्टी नाइन। इसके बाद दस जुलाई, दस छः तीन हजार छप्पन। इसके बाद अठारह नौ पंद्रह सौ साठ। इसके बाद उनतीस ग्यारह एक हजार पैंसठ। ठीक है, यही रहा कहानी। चलिए सर अब इसको मल्टीप्लाई करके टोटल कर लेते हैं, एक बार हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो कितने हो गए ये फोर्टी नाइन, ये।
One one six eight thousand ninety thousand
one six eight,
ninety thousand sixty five thousand.
ठीक है। अब हम कर कौन सा रहे हैं, FIFO, first in first out, यानी पुराने वाला पहले बेचेंगे, उसके बाद वाला बाद में बेचेंगे। तो वेरी सिंपल, चलिए देखिए हमें कितने यूनिट, अब टोटल यूनिट देख लेते हैं भैया है कितने, तो टोटल यूनिट कर लेते हैं, हमारे पास थे कितने, तो 800, 1200, 2500, 3000, 1500, 1000, सर 10,000 है, है ना। अब 10,000 की टोटल कीमत कितनी है वो भी देख लेते हैं, फाइव एटी एट फाइव हंड्रेड, आप क्रॉस वेरीफाई भी कर लीजिएगा, ठीक है। अब फीफो के अंदर देखा जाए तो 10,000 में से बचे कितने हैं, क्वेश्चन खुद कह रहा है हमारे पास लास्ट में बचा कितना है, हमने खरीदे थे 10,000 जिसमें से बचे 1,300, तो बाकी कहाँ गए, इशू कर दिए होंगे। तो 10,000 माइनस में 1,300 दैट इज 87 हमने इशू किए होंगे। फीफो के हिसाब से 87 निकालते जाओ अब आप, ठीक है ना। 87 निकालेंगे तो पहले कितना निकलेगा, आठ सौ बासठ, एटी सेवन चाहिए हमें, तो पहले हमने 800 निकाल लिया और 79 चाहिए, अब फिर 1200 निकाल लिया, फिर माइनस कर देते हैं 1200 भी निकाल लिया, अब 6700 और चाहिए, फिर 2500 निकाल लिया, फिर माइनस कर दो 2500 निकाल लिया, 4200 और चाहिए, फिर 3000 निकाल लिया, 3000 निकाल लिया, माइनस 3000, और 1200 चाहिए तो 1200 किससे निकलेगा, 1500 से, तो 1500 सॉरी 1200 निकलेगा ना, 1200, तो ये निकलेगा कैसे 60। अब टोटल कर लीजिए, 800 सेम आ जाएगा ना, उनचास छः सौ, ये गलत कर दिया क्या, 168, ठीक है, 1200 इंटू 60 72,000। क्लोजिंग वाला थोड़ा सा नीचे ले जाते हैं हम, एक कर देंगे एवरेज का तो वैसे ही हो जाना है। आ जाओ नीचे भाई, चलो अब इसका टोटल अगर हमसे कोई पूछता है तो हम बता सकते हैं इजीली। टोटल उनचास छः सौ अड़सठ चार सौ एक सैंतालीस पाँच सौ एक अड़सठ और बहत्तर हजार, ये आ गया पचास पैंसठ सौ। पहला क्वेश्चन पूछता है बताइए क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू और cost of sales. Cost of sales तो निकल गया। अब क्लोजिंग स्टॉक तेरह सौ है तो तेरह सौ जो होगा कौन सा होगा सर? तेरह सौ इसमें से बचे होंगे तीन सौ और इसमें से हजार, ऐसे बना होगा ये। तो सर तीन सौ बचे होंगे हमारे साठ वाले और हजार बचे होंगे हमारे पैंसठ वाले, तो अठारह हजार प्लस पैंसठ हजार, इनको जोड़ दीजिए, अठारह हजार प्लस पैंसठ हजार, that is eighty three thousand. Check कर लीजिए बुक में आप क्लोजिंग, ठीक है। अगर वही चीज बोला होता कैसे वेटेड वाला, तो देखो वेटेड वाला मैं कर सकता हूं, यहां से रेट निकालते हैं और इकट्ठा हम एटी सेवन हंड्रेड निकाल लेते हैं। चलो वेटेड वाला भी कर देता हूं मैं। तो वेटेड वाला है होता हमारा सर दस हजार की कीमत है फाइव एटी एट फाइव हंड्रेड, तो रेट जो आएगा निकल के डिवाइड करके five eighty eight five hundred divided by ten thousand यानी अट्ठावन पॉइंट एट फाइव। आपने इशू कितने कर दिए इसमें से एटी सेवन, इसके अंदर तो कुछ नहीं देखना, fifty eight point eight five, eighty seven hundred, तो ये लो ये आ गया हमारा इक्यावन इक्यावन नाइन नाइन फाइव। और अगर आप बैलेंस की बात करो तो ये भी ऐसे ही निकलेगा, तेरह सौ इंटू में फिफ्टी एट पॉइंट एट फाइव, ये आ गया देखो आपका, चेक करो छिहत्तर पाँच सौ पाँच, ये किसका आ गया आंसर? वेटेड का। अब फीफो वाला लिफो वाला तो हो ही जाएगा, ठीक है, क्लियर है। बस दो छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट बताने हैं, उसको देख लेते हैं। आपने ये क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिया होगा, इसको तो चलो देख लेंगे अभी। ये होमवर्क में दिया था सभी, जिसको होमवर्क में दिया था अगेन मैं रहने देता हूँ होमवर्क में, मैं इसमें ज्यादा पूछ, पूछ नहीं रहा कि क्या करना है और या फिर क्या नहीं करना है। इसको क्यों छोड़ दिया था भाई मैंने, इसमें रिटर्न तो दिख नहीं रहा। ठीक है, रिटर्न वाला एक कर लेते हैं तो ये भी होमवर्क में चला जाएगा। इसको कर लेना आप, इसको दोबारा, आ, इसको होमवर्क में दे देते हैं हम। और इसके अंदर ये जो दे रखा है इसका कोई रोल ऐसा नहीं होता कि क्या करना है, इसका कोई भी रोल नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा, इसका कोई रोल नहीं है, सिंपली हो जाएगा, ठीक है। आपको सिंपल परचेज करा है, हजार इंटू में पंद्रह करना है और ये इतना, और सिंपल क्वेश्चन बन जाएगा ये। नहीं, इस हजार का कोई नहीं, कैरेज इनवर्ड है हजार रुपए का, उसका कोई लेना देना नहीं है, हमें तो सिर्फ स्टॉक का करना होता है, खर्चे वगैरह नहीं जोड़ने हमें इसके अंदर, ठीक है।